तो क्या हाल चाल भाइयों, आगे बढ़ने से पहले मैं कुछ आपको दिखाना चाहता हूँ, आओ दिखाता हूँ। तो भाई आपके सामने हमारे आईपीएल के तीन मैच हो चुके हैं अभी तक। भाई तीनों मैचेस का रिजल्ट आपके सामने हमारी टीम है, देख सकते हो भाई तीनों मैचेस में क्लीन स्वीप करा के दिया। सबसे पहला मैच, ठीक है, आप देख सकते हो कैप्टन रखा Faf du Plessis, vice captain Rachin Ravindra, ठीक है, ऋतुराज गायकवाड़ को सबने कैप्टन बनाया था। मैंने बोला था कि ड्रॉप करके भी चल सकते हो, फ्लॉप होने के हाई चांसेस है, वैसा वैसा ही हुआ, फ्लॉप हुए, ठीक है। विराट कोहली को भी मैंने कैप्टन नहीं किया, ठीक है। उसके बाद मुस्ताफिजुर रहमान को मैं अपनी टीम में लेके आया, जो कि मास्टर स्ट्रोक था, तो बहुत ही अच्छा क्लीन स्वीप। हालांकि मैं एक गलती हो गई मुझसे, मैंने गलती से एम एस धोनी को पिक कर लिया। जैसे होता है ना कि हाथ लग जाता है यार कहीं पे पता नहीं लगता, तो वो हो गया। वरना दिनेश कार्तिक ही ऑप्शन था, मैंने जैसा कि वीडियो में भी बताया था, अगर दिनेश कार्तिक होता तो बीस पॉइंट और ज़्यादा होते। तो भाई क्या कमाल का क्लीन स्वीप था पहले ही मैच में। उसके बाद हमारा पंजाब किंग्स और दिल्ली कैपिटल्स का मैच जो कि आज ही हुआ था, तो इसमें भी आप देख सकते हो भाई, ठीक है, 593 पॉइंट्स है, एक अच्छा क्लीन स्वीप हुआ, मस्त यहाँ पे आया, ठीक है। Harshal Patel, Kuldeep Yadav, Arshdeep Singh, Sam Curran master जो अपने कैप्टन थे, वाइस कैप्टन शिखर धवन थे, हालांकि उतना चल नहीं पाए भाई। बहुत ही बेहतरीन टीम रही, इसमें भी हमने क्लीन स्वीप किया, क्लिक करा। और उसके बाद शाम वाला मैच जो रात वाला मैच था, ठीक है, उसमें भी मस्त भाई captain Andre Russell, vice captain Aiden Markram थे। मार्करम हालांकि उतना नहीं चल पाए, आप देख सकते हो भाई काफ़ी अच्छा टीम था। हेनरिक क्लासन भी थी हमें हमारे हमारे पास, फिलिप सॉल्ट भी थी, तो बहुत ही अच्छा यहाँ पे आईपीएल का आगाज़ हुआ है। तो भाई ये सारी टीम्स मैंने डेडलाइन के पहले अपने Telegram Channel पे पोस्ट करी थी। तो भाई अगर आपको भी ऐसी टीम्स चाहिए फ्री में तो Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, आपको Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। आपको वहाँ पे भाई डेली फ्री टीम्स मिलेंगी, ठीक है, आपको टॉस अपडेट मिलेगी, पिच अपडेट मिलेगी, भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलेगी, जिसको यूज़ करके आप बहुत ही अच्छी टीम बना सकते हो और बहुत ही बेहतरीन विन कर सकते हो। तो जाइए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए। तो भाई वापस आते हैं अपनी वीडियो पे। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Rajasthan Royals versus Lucknow Super Giants के बीच में जो मुकाबला खेला जाएगा, मैच नंबर चार आईपीएल टाटा आईपीएल का, सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर, राजस्थान रॉयल्स के होम ग्राउंड में ये मैच खेले जाने वाला है। तो भाई आपने हमारे वीडियो को लाइक कर देना हमारे हार्डवर्क के लिए, भाई बहुत ही मेहनत लगती है इतने स्टैट्स निकालना, इतना दिमाग निकाल के टीम देना आपको, तो भाई उनके लिए उसके लिए एक लाइक ज़रूर बनता है हमारी मेहनत के लिए। और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाई, ग्रैंड लीग की वीडियोज़ आती हैं, डेली वीडियोज़ आती हैं, जिसको यूज़ करके बहुत ही अच्छा विन कर सकते हो। तो भाई एक्यूरेट प्रेडिक्शंस चाहिए तो कर लीजिए सब्सक्राइब और हमारा Telegram Channel ज्वाइन। तो चलिए बिना किसी देरी करे यहाँ पे वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो भाई यहाँ पे सवाई मानसिंह स्टेडियम का मैं बताता हूँ। तो भाई पहले क्या रहता था कि थोड़ा स्पिनर्स को यहाँ पे हेल्प मिलता था, स्पिनर्स रहते थे गेम में, अच्छे खासे स्पिनर्स होते भी थे राजस्थान रॉयल्स के पास, ठीक है, तो स्पिनर्स रहते थे। बट कुछ साल से थोड़ा बैटिंग की तरफ आता दिख रहा है, ठीक है। इस साल हो सकता है कि थोड़ा पेस फ्रेंडली भी विकेट दे, क्योंकि भाई डिपेंड किस पे करता है, डिपेंड करता है होम टीम पे। इन्होंने भाई काफ़ी पेसर्स यहाँ पे जोड़े हैं, आपको पता होगा अवेश खान भाई दस करोड़ इनकी तरफ गए हैं, ठीक है। उसके बाद ट्रेंट बोल्ट हैं, काफ़ी है, तो भाई हो सकता है कि थोड़ा उतना स्पिन फ्रेंडली विकेट ना मिले, बाकी एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं कि एक न्यूट्रल विकेट मिलेगा, सबको यहाँ पे अच्छा खासा हेल्प मिल सकता है। बाकी थोड़ा फ्रेश विकेट होगा तो एक्सपेक्ट कर सकते हैं ठीक ठाक स्कोरिंग मैच आपको देखने को मिल जाएगा। तो उसके बाद वेन्यू स्टैट्स देख लेते हैं भाई। ग्राउंड स्टैट्स देखोगे तो टोटल फिफ्टी टू मैचेस हुए हैं जिसमें 160 प्लस एवरेज स्कोर है। बैटिंग फर्स्ट ने 18 जीते हैं, बैटिंग सेकंड ने 34 जीते हैं, तो ये बात ध्यान रखना, दिन का मैच है। उसके बाद बिलो स्कोर फिफ्टी स्कोरिंग पैटर्न देखोगे भाई डेढ़ सौ के नीचे सोलह बार बना है और डेढ़ सौ से एक सौ सत्तर ज़्यादातर वही बनता है, ठीक है, उन्नीस बार बना और भाई एक सौ नब्बे से भी ऊपर आठ बार बना है। तो हो सकता है आपको वही एक सौ सत्तर, एक सौ पचहत्तर, एक सौ अस्सी वाला मैच फिर से देखने को मिल जाए, या हो सकता है आपको 230 वाला, 220 वाला मैच भी देखने को मिल जाए, क्योंकि भाई दोनों टीमें ताबड़तोड़ बैटिंग है, बैटिंग लाइनअप पर काफ़ी कमाल के बैट्समैन है, खासकर राजस्थान रॉयल्स की तरफ से। तो देखते हैं क्या होगा। तो आगे बढ़ते हैं, कुछ पुराने मैचेस इस वेन्यू पे जो खेले गए हैं लास्ट के, उनकी बात कर लेते हैं क्या हुआ था। तो भाई चौदह मई को खेला गया था 2023 में आईपीएल का ही मैच, जहां पे भाई राजस्थान रॉयल्स को 59 पे ही ऑल आउट कर दिया था रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने, ठीक है। आप देखोगे भाई पेसर्स ने साथ, स्पिनर्स ने साथ, वही 170 वाला मैच। उसके बाद राजस्थान रॉयल्स ने भाई 214 बना दिए, 214 भी यहाँ पे आसानी से चेज़ हो गया, आप देख सकते हो। उसके बाद राजस्थान रॉयल्स ने 118 बनाए, वो भी भाई आसानी से चेज़ हो गया, ठीक है। उसके पहले यहाँ पे 27 अप्रैल को राजस्थान रॉयल्स ने 202 बनाया, वो सी एस के 170 पे रहेगी। तो आप देख सकते हो स्पिनर्स को काफ़ी यहाँ पे हेल्प मिलती रही है। तो उसके बाद आप देखोगे कि भाई अगर थोड़ा बड़ा स्कोर बनता है तो वो भी चेज़ हो सकता है, इतनी बड़ी बात नहीं है, जैसा कि आप देख सकते हो 214 भी चेज़ हुआ है, बट हम एक्सपेक्ट करेंगे थोड़ा फ्रेश विकेट है तो एक सौ अस्सी, एक सौ पचासी वाला मैच लेके चलेंगे और हो सकता है कि यहाँ पे चेज़ भी आपको देखने को मिल जाए। तो आगे बात करेंगे हेड टू हेड रिकॉर्ड की। तीन मैचेस टोटल हुए हैं जिसमें से राजस्थान रॉयल्स ने दो जीते और एक जीता यहाँ पे लखनऊ सुपर जायंट्स ने। लखनऊ सुपर जायंट्स ने इनको इनके होम ग्राउंड जयपुर पे ही हराया था, जहाँ पे ये वाला मुकाबला खेले जाने वाला है, तो ये बात ध्यान में रखना। रिसेंट फॉर्म देखोगे तो भाई राजस्थान ने दो मैच जीते हैं पाँच में से, वहीं पे लखनऊ ने यहाँ पे तीन मैच जीते हैं पाँच मैचेस में। बट रिसेंट फॉर्म क्या ही मैटर करेगी, क्योंकि एक साल हो गया, तो क्रिकेट है, जो गया वो बीत गया, वो ज़रूरी नहीं है दोबारा होगा, बट हाँ उससे आइडिया लेके हम चल सकते हैं। तो भाई शायद पीछे से कुछ आवाज़ आ रही होगी तो यार उसको थोड़ा इग्नोर करना, ठीक है। तो भाई लास्ट हेड टू हेड की मैच की last head to head match का स्कोर कार्ड देखेंगे और साथ में ड्रीम टीम देखेंगे। तो भाई लखनऊ सुपर जायंट्स ने एक सौ एक सौ चौवन बनाए थे, वहाँ पर राजस्थान रॉयल्स एक सौ चौंतालीस ही बना पाई थी, जिसमें भाई काइल मेयर्स ने इक्यावन करे थे, काफ़ी ताबड़तोड़ पारी खेली थी अगर याद होगा। के एल राहुल ने थर्टी नाइन करे थे, निकोलस पूरन ने ट्वेंटी नाइन, मार्कस स्टोइनिस ने दो विकेटें, अवेश खान ने तीन विकेटें निकाली थी, जो कि अब की बार राजस्थान रॉयल्स की तरफ से खेलेंगे। यशस्वी जायसवाल ने अच्छा करा, जॉस बटलर ने अच्छा करा, देवदत्त पडिक्कल के रन थे, रविचंद्रन अश्विन ने दो विकेट और शर्मा और बोल्ट ने एक एक विकेट निकाली थी। तो, तो आप देख सकते हो भाई यहाँ पे एक आ, आ, जो ड्रीम टीम था एक बैलेंस टीम था, ठीक है, आप देख सकते हो थोड़ा सा बैटिंग हैवी टीम बना था, आप देख सकते हो भाई। उसके बाद जो उसके पहले वाला मैच हुआ था तो यहाँ पे राजस्थान रॉयल्स ने एक सौ अठहत्तर बनाए थे और लखनऊ सुपर जायंट्स को हराया था, ठीक है। दीपक हुड्डा ने जिसमें 59 करे थे। मार्कस स्टोइनिस का फिर से नाम देख सकते हो, रवि बिश्नोई, आयुष बडोनी, आवेश खान खान आवेश खान ने विकेटें निकाली थी। यशस्वी जायसवाल का फिर से नाम है, देवदत्त पडिक्कल का फिर से नाम है यहाँ पे, संजू सैमसन ने भी रन करे थे और ट्रेंट बोल्ट का फिर से नाम है, रविचंद्रन अश्विन का नाम है और चहल का नाम है। तो ड्रीम टीम देख सकते हो फिर से वही एक यहाँ पे कुछ कॉमन नेम आपको दिख जाएंगे और एक बैलेंस टीम ही यहाँ पे ड्रीम टीम रही थी। तो ये बात ध्यान में रखना है कि दोनों टीम्स में बैलेंस टीम ही ज़्यादा चल रही है।
तो चलिए यहाँ पे भाई हेड टू हेड वगैरह की बात होगी तो अभी बात करते हैं डायरेक्टली लखनऊ लखनऊ सुपर जायंट्स की क्या प्रोबेबल प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन रह सकती है। तो भाई न्यूज़ निकल के आ रही है कि के एल राहुल चार नंबर पे खेलेंगे, ठीक है, न्यूज़ निकल रही है, पता नहीं है, कंफर्म नहीं है, बट अभी तक यही न्यूज़ है कि के एल राहुल मोस्ट प्रोबेबली चार नंबर पे खेलेंगे और क्विंटन डिकॉक और देवदत्त पडिक्कल आपको ओपन कर <coughs> सॉरी क्विंटन डिकॉक और देवदत्त पडिक्कल आपको ओपन करते हुए नज़र आ जाएंगे। दो लेफ्ट हैंडर्स ओपन कर सकते हैं, बट पर्सनली यही चाहूँगा के एल राहुल ओपन करें, कैप्टनसी का सेफ ऑप्शन हो जाता है क्योंकि सेफली खेलते हैं, उतना रिस्क लेके नहीं खेल रहा है, जिसमें हमें ड्रीम इलेवन के एक अच्छे कैप्टन हो सकते हैं क्योंकि सेफ चलना है हमें। तो भाई पॉइंट्स निकालने तक मतलब मतलब है कि कौन सा प्लेयर ज़्यादा पॉइंट लेके जा सकता है, ठीक है। उसके बाद क्विंटन डिकॉक है भाई, अच्छे फॉर्म में चल रहे थे, ठीक है, अच्छा खेल रहे हैं, ठीक है, रिकॉर्ड अच्छा है, क्विंटन डिकॉक कमाल के प्लेयर है, लेके चल सकते हैं। देवदत्त पडिक्कल एक अच्छे प्लेयर है, ठीक है, रिसेंटली इनका टेस्ट डेब्यू भी हुआ है और अच्छे अच्छा परफॉर्म करके आए ना, थोड़ा कॉन्फिडेंट भी ऊपर होगा। उसके बाद मार्कस स्टोइनिस है, एक अच्छे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की ऑप्शन है, ठीक है, हो सकता है दीपक हुड्डा भी यहाँ पे खेलें और वन डाउन करने आ जाए। उसके बाद निकोलस पूरन है, ठीक है, विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको निकोलस पूरन दिख जाएंगे, विकेट कीपिंग करेंगे लेकिन के एल राहुल ही, ठीक है। और निकोलस पूरन भाई एक अच्छे भाई काफ़ी अच्छे कंसिस्टेंटली खेलते हैं, बट बैटिंग थोड़ा नीचे आती है तो, लेकिन अगर इन्हें 20-25 बॉल भी मिल जाए तो हमें अच्छा एक पिकअप मिल जाएगा ड्रीम इलेवन टीम के लिए। उसके बाद Ayush Badoni most probably impact player के तौर पे आ जाएंगे, ठीक है, और इनकी जगह वो आ जाएंगे, क्या बोलते हैं, अवेश खान, या तो अवेश खान तो सच दूसरी टीम में भाई, क्या नाम था मैं भूल गया, तो यार नाम स्किप कर गया था। इनकी जगह मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे आपको शिवम मावी आते हुए दिख जाएंगे। उसके बाद भाई करुणाल पांड्या है यहाँ पे, ठीक है, नवीन उल हक हैं, रवि बिश्नोई है, अमित मिश्रा, मोहसिन खान। तो इनमें से देखना होगा कि भाई क्या चेंजेस होते हैं, ठीक है। मोहसिन खान एक अच्छे लेफ्ट आर्म गेंदबाज हैं, विकेट निकालते हैं, आपको लास्ट सीजन याद होगा काफ़ी विकेटें निकाली थी। उसके बाद रवि बिश्नोई भी एक अच्छे विकेट टेकिंग गेंदबाज आपके लिए अवेलेबल हैं। तो ये कुछ लखनऊ सुपर जायंट्स की मोस्ट प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन रहेगी। बाकी कुछ चेंजेस होते हैं आपको हमारे Telegram Channel पे अपडेट दे दी जाएगी और साथ में बता दिया जाएगा कि कितना इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लेना है या नहीं लेना है। तो उसके लिए Telegram Channel ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिए।
तो भाई इम्पैक्ट प्लेयर्स में वही शिवम मावी या तो दीपक हुड्डा या हो सकता है कृष्णप्पा गौतम को भी मिला लिया जाए, तो यही मोस्ट प्रोबेबली आपको इम्पैक्ट होते हुए दिख जाएंगे। तो भाई वो आगे बात कर लेते हैं हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड की। तो भाई के एल राहुल का कमाल का रिकॉर्ड है हेड टू हेड में और वेन्यू पे भी। भाई आप देख सकते हो 48 की एवरेज है, 69 की एवरेज है वेन्यू पे, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक है। वहीं पे क्विंटन डी कॉक भी हमारी बहुत इंपॉर्टेंट पिक है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की दोनों ही एक अच्छी ऑप्शन आपके लिए अवेलेबल है, के एल राहुल और क्विंटन डी कॉक। देवदत्त पाडिकल का काफ़ी अच्छा एवरेज है हेड टू हेड में, चार मैचेस में भाई चौहत्तर का एवरेज है और वेन्यू पे भी एक ठीक ठाक सा ही एवरेज है। उसके बाद मार्कस स्टोइनिस, मार्कस स्टोइनिस है, ठीक है, देख सकते हो दस इनिंग में पाँच विकेट निकाले हैं, दो सौ आठ रन, अच्छा परफॉर्मेंस है। तीन तीन इनिंग में तिरसठ रन करे और तीन विकेटें निकाली हैं, तो एक ऑलराउंडर परफॉर्मेंस देखे जाते हैं और आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं मार्कस स्टोइनिस। निकोलस पूरन की बात करूंगा, भाई नीचे बैटिंग करने आते हैं बट पंद्रह बीस बॉल मिलती है तो आपको चालीस पचास रन करके देके जा सकते हैं। आयुष बडोनी भी, उनका भी यही फिनिशर का रोल इस टीम ने यहाँ पे सौंपा है आयुष बडोनी को। उसके बाद करुणाल पांड्या यहाँ पे नौ इनिंग्स में चार ही विकेट विकेट निकाले और इनिंग में चार विकेट निकाले हैं वेन्यू पे, तो एक ठीक ठाक सा परफॉर्म परफॉर्मेंस है, ज़्यादा कुछ खास नहीं है। नवीन उल ने भी उतना खेला नहीं है। रवि बिश्नोई पाँच इनिंग में दो विकेटें, हेड टू हेड में अच्छा नहीं है, वेन्यू पे भी एक इनिंग में जीरो विकेट है। अमित मिश्रा के यहाँ पे बीस में बीस मैचेस में तीस विकेट है, हेड टू हेड में अच्छा परफॉर्मेंस और वेन्यू पे भी डिसेंट परफॉर्मेंस है। मोहसिन खान का भी एक ही मैच खेले हैं यहाँ पे हेड टू हेड और वेन्यू पे कोई रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है। तो ये बात होगी यहाँ पे लखनऊ सुपर जायंट्स की। अभी हेड अभी आ, रुक करते हैं अपनी दूसरी टीम का। तो भाई राजस्थान रॉयल्स, ठीक है, बैटिंग में भाई काफ़ी इनके ताबड़तोड़ प्लेयर्स हैं, काफ़ी नीचे तक बैटिंग और काफ़ी अच्छी बैटिंग है, स्ट्रॉन्ग बैटिंग है। आपको दिख जाएंगे जॉस बटलर और यशस्वी जायसवाल ओपन करते हुए। भाई जॉस बट जॉस द बॉस का तो आपको पता ही है भाई कितने कमाल के टी ट्वेंटी प्लेयर हैं। उसके बाद यशस्वी जायसवाल का भी आपको पता ही है भाई क्या कमाल के प्लेयर और टेस्ट में भाई क्या परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं इंग्लैंड के खिलाफ। तो कॉन कॉन्फिडेंस है ना जो साथ में आसमान पे होगा वही आपको स्टार्टिंग में दिखते दिख जाएगा कि हाँ अटैकिंग ही खेलेंगे, उसमें विकेट भी जा सकता है बट अटैकिंग ही खेलेंगे। संजू सैमसन कैप्टन और विकेट कीपिंग की ड्यूटी निभाते हुए नजर आ जाएंगे, आपके लिए एक पोटेंशियल पिक, अच्छी पिक है। शिमरन हेटमायर एक और अच्छी pick, same to same Nicholas Pooran जैसा काम है इनका। रोवमैन पोवेल आपके लिए भाई एक फिनिशर और का काम करते हुए मोस्ट प्रोबेबली नजर आ जाएंगे। वहीं पे ध्रुव जुरेल भी आपको लोअर ऑर्डर में बैटिंग करते हुए नजर आएंगे और फिनिशर का काम करते हुए नजर आ जाएंगे। और रिसेंटली इंडिया का डेब्यू हुआ तो बहुत ही अच्छा कॉन्फिडेंस में भी होंगे और अच्छे भी टच में लग रहे थे जितना भी यहाँ पे मैंने प्रैक्टिस के इनके वीडियोस देखे हैं। तो ध्रुव जुरेल आपके लिए ग्रैंड लीग की बहुत ही शानदार पिक रहने वाले हैं, जिसमें आप टॉप ऑर्डर के बैट्समैन को ड्रॉप करके इन्हें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी भी दे सकते हो।
तो उसके बाद रविचंद्रन अश्विन है, ठीक है, लेफ्ट हैंड काफ़ी है, काफ़ी उनके सामने भाई आपके लिए काइल मेयर्स अगर खेलते हैं, क्विंटन डी कॉक हैं, ठीक है, काफ़ी लेफ्ट हैंडर्स हैं। तो यार एक रविचंद्रन अश्विन अश्विन अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं। अवेश खान सामने वाली टीम से ही खेलते थे, अभी दस करोड़ में लिया। ट्रेंट बोल्ट नई गेंद से एक अच्छे गेंदबाज हैं, ठीक है, आपको सबको पता ही है। संदीप शर्मा भी भाई काफ़ी अच्छे नई गेंद से विकेट निकालने वाले गेंदबाज हैं। उसके बाद युजवेंद्र चहल आपके लिए एक पंट भी अच्छा ऑप्शन रहने वाला है, जो क्योंकि इंपॉर्टेंट है और विकेट टेकिंग गेंदबाज हैं, तो युजवेंद्र चहल को ड्रॉप करना थोड़ा बेवकूफ़ी मेरे हिसाब से होने वाली है, तो युजवेंद्र चहल को लेके चल सकते हैं। तो ये प्लेइंग इलेवन मोस्ट प्रोबेबली बात हो गई, बाकी कुछ चेंज होगा तो आपको पता चल जाएगा। तो भाई इम्पैक्ट प्लेयर में मोस्ट प्रोबेबली आपको रियान पराग दिख जाएंगे, फिनिशर का रोल अदा करते हैं। या तो अगर बॉलिंग सेकंड आती है तो कुलदीप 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 सेन और नवदीप सैनी, इनमें से भी किसी का यूज़ किया जा सकता है। तो क्लियर कट है, यहाँ पे इन्हीं में से कोई आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पे प्लेयर्स के हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड की बात कर लेते हैं। भाई जॉस बटलर का बटलर का हेड टू हेड में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, अठारह की एवरेज और वेन्यू पे कमाल का परफॉर्मेंस है, होम ग्राउंड है, तो जॉस बटलर एक मस्ट have pick होने वाले हैं मेरे लिए। Yashasvi Jaiswal best captaincy vice captaincy का ऑप्शन, पर जो रिस्क टेकर्स हैं इन्हें रिमूव करके चल सकते हो, क्योंकि भाई क्या हो सकता है, हार्ड हिटिंग करते हैं, घुमाते हैं बैट, उसमें विकेट गिरने का भी चांस है। और रवि अश्विन को, ठीक है, सॉरी रवि अश्विन तो इनकी टीम में ही है जिस, ठीक है, तो वही है कि हार्ड हिटर है थोड़ा हो सकता है कि, क्योंकि भाई रिस्क तो रहता ही उसमें, तो रिस्क टेकर्स ये स्टेप लेके चल सकते हैं। संजू सैमसन को कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं, क्योंकि भाई कैप्टनसी की कैप्टन नॉक आपको एक इनके बल्ले से कल के मैच में दिख सकती है। तो भाई ये थोड़ा रिस्क टेकर्स के लिए, ठीक है, या तो टीम बिल्कुल क्लीन स्वीप कर जाएगी या तो बिल्कुल हार जाएगी। शिमरन हेटमायर हैं, ठीक है, फिनिशर का काम न, करते हुए नजर आएंगे, सोलह सिक्सटी वन का एवरेज हेड टू हेड में। उसके बाद रोवमैन पॉवेल है, तेरह के एवरेज हेड टू हेड में, वेन्यू पे खेले नहीं है। ध्रुव जुरेल का भी ज़्यादा परफॉर्मेंस कुछ है नहीं, बाकी ध्रुव जुरेल का चार इनिंग में फोर्टी फोर रन है। इस वेन्यू पे।
उसके बाद यहाँ पे अपने पास
सॉरी हाँ, रविचंद्रन अश्विन है, तीन इनिंग में इकतालीस रन तीन विकेटें निकाल चुके हैं, ग्यारह इनिंग में नौ विकेटें इस वेन्यू पे। काफ़ी लेफ्ट हैंडर है, तो अश्विन आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। वेन्यू पे एक इनिंग में तीन विकेट है, हेड टू हेड रिकॉर्ड नहीं है। ट्रेंट बोल्ट तीन इनिंग में पाँच विकेट है, तीन इनिंग में दो विकेट है। वेन्यू पे संदीप शर्मा दो इनिंग में दो विकेट, छः इनिंग में तीन विकेट वेन्यू पे। युजवेंद्र चहल एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है। तो भाई ये हो गए प्लेयर स्टैट्स की बात, कुछ और स्टैट्स इंपॉर्टेंट हो गए तो आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा, तो वहाँ पे मेरे साथ ज़रूर बने रहिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और टीम की तरफ नज़र डाल लेते हैं, हमारी इस मैच के लिए टीम क्या रह सकती है।
तो भाई यहाँ पे टीम आपके सामने है, ठीक है। थोड़ा बैटिंग हैवी टीम आपको दिख रहा होगा क्योंकि विकेट कीपिंग सेक्शन में भाई इंपॉर्टेंट पिक्स हैं सभी। तो भाई अगर इनमें से कुछ चेंज होगा तो टेलीग्राम पे पता चल जाएगा। फाइनल टीम तो नहीं है क्योंकि भाई पिच रिपोर्ट वगैरह टॉस के बाद ही आती है, तो उस पर काफ़ी टीम डिपेंड करती है कि क्या पिच रिपोर्ट है और कौन सी टीम बैटिंग बॉलिंग कर रही है, तो उस पर टीम खड़ी रहती है। तो आप देख सकते हो भाई जॉस बटलर है, लोकेश राहुल को कैप्टन बनाया जैसा कि मैंने बोला थोड़ा सेफ पिक है। संजू सैमसन है, Quinton de Kock, Yashasvi Jaiswal, Kyle Mayers, Kyle Mayers देखते हैं खेलेंगे नहीं खेलेंगे। उसके बाद रविचंद्रन अश्विन है, ठीक है। तो ट्रेंट बोल्ट है, युजवेंद्र चहल है, रवि बिश्नोई, नवीन उल हक, फिलहाल ये टीम है। Differential picks Nicholas Pooran, Devdutt Padikkal, Krunal Pandya, Naveen ul Haq, इनको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी देके ट्राई कर सकते हो। और ग्रैंड लीग में Marcus Stoinis, Kyle Mayers, Ravichandran Ashwin, Sanju Samson, इनको ग्रैंड लीग में ज़रूर से एक अच्छे ट्राई कर लेना अच्छे कॉम्बिनेशन के साथ। तो भाई आज की इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा हो। तो भाई अगर ग्रैंड लीग की वीडियो चाहिए तो कमेंट ज़रूर करना। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए good luck and good bye.